Audio Jungle.
नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की खास पेशकश, खास मुलाकात में। मेरा एक इंटरव्यू हो रहा था किसी कंपनी में सीनियर पोजीशन के लिए, तो वहां मुझे सवाल पूछा गया कि क्या आपने कभी फॉरेन टूर किया है? मैंने जवाब दिया नहीं, मैंने कभी फॉरेन टूर नहीं किया। तो उन्होंने दूसरा सवाल किया कि ऐसा क्यों? मैंने उसका जवाब ये दिया कि मुझे फ्लाइट फोबिया है। तो वो हंसने लगे और बात हंसने लायक थी भी, क्योंकि फ्लाइट फोबिया आज के दौर पे आना ये कोई कारपोरेट वर्ल्ड में एक्सेप्ट नहीं किया जाता। जैसे तैसे फिर मैंने उस फ्लाइट फोबिया के ऊपर में विजय पाई और फ्लाइट में बैठा भी। लेकिन आज भी कुछ ऐसी यंग जनरेशन है जो फ्लाइट में बैठना ही नहीं चाहती, लेकिन फ्लाइट उड़ाना भी चाहती है। लेकिन क्या उस जनरेशन को सही गाइडेंस मिलता है या मिले तो किस तरह से मिले, ऐसे कई सारे सवाल होते हैं। दोस्तों, आज इस मुलाकात में हम ऐसी शख्सियत के साथ में बैठे हैं जो आपके इस फोबिया कहिए या सवाल कहिए, ये सारे सवालों के जवाब आज आपको इस मुलाकात के माध्यम से मिलने वाले। जी हाँ, मैं स्वागत करता हूं कॅप्टन प्रणेच चौरे जी का, जो कि एविएजा पायलट स्टडी सर्कल के डायरेक्टर हैं और वो पढ़ाते हैं जिन उन बच्चों को जिनमें क्षमता है, जिनकी चाह है कि वो पायलट बने। बहुत बहुत स्वागत है प्रणेश जी आपका हमारे इस खास मुलाकात में।
धन्यवाद सर।
आ, सर, हम जानना चाहेंगे कि आपकी ये जो जर्नी है एविएसा पायलट स्टडी सर्कल की, क्या सोच से आपने इसको ईजाद किया?
देखिए, एविएजा पायलट स्टडी सर्कल ये मैं और मेरा एक पार्टनर है राहुल मंडपे जी उनका नाम है।
जी। जी।
तो हम एक ही साथ फ्लाइंग स्कूल में थे।
जी।
तो जिस समय हम फ्लाइंग स्कूल में थे उस टाइम पे हमने बहुत सारी चीज़ें फेस की एक्चुअली, कि प्रॉपर गाइडेंस नहीं होना, एक्चुअली पायलट कैसे बना जाता है, पहले क्या प्रोसेस की जाती है, कैसे की जाती है, ये सारी चीज़ों का हमको कोई आइडिया नहीं था। हमने डायरेक्टली फ्लाइंग क्लब में एडमिशन लिया और उसके बाद में फिर धीरे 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 चल के हमको नॉलेज आने लगा, क्योंकि हम जैसे भी किसी फील्ड में जाते हैं तो उसके बाद ही हमको उस फील्ड के बारे में एग्जैक्ट नॉलेज आना चालू होता है।
जी।
और फिर हम लोग कहीं ना कहीं ये सोच बैठते हैं कि अगर मुझे ये नॉलेज पहले पता रहता तो शायद मैं कहीं ना कहीं अपना टाइम कंजम्पशन पढ़ने में यूटिलाइज कर दिया रहता, और आज मैं जहाँ मुझे पाँच साल लग रहे वो शायद मैं दो साल में पायलट बन जाता।
मतलब सही वक्त पे सही गाइडेंस मिलना ये भी एक अहम चीज होती है।
एक ज़रूरी पॉइंट रहता है।
एक दौर था जब लोग सोचते थे कि या तो मतलब आप किसी भी बच्चे से सवाल पूछ लो कि आपको क्या बनना है, तो उसका जवाब होता था या तो डॉक्टर या तो इंजीनियर। लेकिन आज हम जिस आधुनिकता के कई सारे एवेन्यूज हमारे पास में है, तो ये पायलट जो बनना है या पायलट बनने की जो चाह है, तो ऐसी जनरेशन से आपको रिस्पॉन्स कैसे मिलता है? क्या आप देखते हैं कि जनरेशन है उत्सुक पायलट बनने के लिए?
एग्जैक्टली सर, जनरेशन बहुत उत्सुक है पायलट बनने के लिए, क्योंकि बात ऐसी है कि हमें जब हमारे ड्रीम्स को फॉलो करने के लिए जब कोई राह मिलती है, जब कोई मार्गदर्शन करता है कि इस चीज़ को अगर तुमको अ, चलना है इस चीज़ के लिए तो तुमको ये ये चीज़ करनी मैंडेटरी है करके, तो बस यही चीज़ हम लोगों ने को हम लोगों की मेंटालिटी में आई और बस इसी पॉइंट को हमने ध्यान रखा कि हमारे जैसे तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं है कि how to become a pilot.
जी।
अब how to become a pilot ये चीज़ वो कई लोग ऐसा रहता है कि गूगल गूगल बहुत सारी इन्फॉर्मेशन करेक्ट भी बताता है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमको मिस मिसलीड भी करता है।
सही कहा आप।
बहुत से लोगों को एविएशन के बारे में बहुत सारे निगेटिव पॉइंट्स भी है, जैसे पास्ट में जैसे बहुत सारी चीज़ें हुई है, कुछ एयरलाइंस बंद पड़ी, कुछ एयरलाइंस के नुकसान में गया, तो मीडिया के माध्यम से, गूगल के माध्यम से कुछ चीज़ें लोगों को पॉजिटिव वे में पहुंची तो कुछ चीज़ें लोगों को निगेटिव वे में पहुंची।
हम्म।
लेकिन जहां मैं कॉमन पीपल की बात करूं तो जो चीज़ का उनको नॉलेज नहीं रहता तो वो सुनी सुनाई बातों पे मैक्सिमम यकीन कर बैठते हैं।
यकीन कर लेते
तो बस हमारा मेन मोटिव ये था कि आप सुनी सुनाई बातों पर यकीन ना करते हुए एक बार विजिट करके देखिए, एक बार उस चीज़ को जान के देखिए, उस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल के देखिए कि how to become a pilot, तो आपको उस चीज़ के बारे में बहुत अच्छे से नॉलेज आइडिया आ जाएगा।
प्रणीत जी, एक सवाल और मेरे भी मन में है और शायद बच्चों के मन में भी होगा, डर, जो मैंने शुरुआत ही डर से की थी और सच बताता हूँ कि मुझे वो डर था भी।
एग्जैक्टली जी सर।
तो कई बार ये भी होता है कि पायलट बनने के पीछे पेरेंट्स भी ज़्यादा उत्सुक नहीं होते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है यार फ्लाइट मतलब एक बड़ा जोखिम भरा खेल है, तो ये इसमें ज़िंदगी हमेशा दाव पर लगी हुई होती है। तो आपका क्या दृष्टिकोण है इस सवाल की तरफ?
देखिए सर, ज़िंदगी दाव पे लगने वाली जहाँ पे बात आती है वहाँ पे तो सर ऐसा है कि आज राह चलते इंसान अगर वो पैदल भी जा रहा है तो उसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो सही सलामत अपने घर पहुँच पाएगा या नहीं पहुँच पाएगा।
जी। सही सर,
आज मैक्सिमम रोड एक्सीडेंट्स हम लोग देख हम लोगों को देखने मिलते हैं। ट्रेन एक्सीडेंट्स आए दिन कुछ ना कुछ एक ना एक ट्रेन के बारे में देखने मिलता है। लेकिन सिविल एविएशन में आप देखिएगा, सिविल एविएशन में जो पैसेंजर फ्लाइट्स रहती है उसके बहुत ही कम एक्सीडेंट्स आपको देखने मिलेंगे। ऑलमोस्ट वन परसेंट एक्सीडेंट, एक आधा या दो एक्सीडेंट साल का सुनने में आया तो आएगा, लेकिन उसमें सर्वाइवल रेट भी सर 99% है।
बहुत ज़्यादा as compare to road safety, road accidents कहें या ट्रेन एक्सीडेंट्स कहें, मतलब जितने भी मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है उसके कंपैरिजन में अगर सेफेस्ट ट्रैवलिंग मोड है अगर कोई है तो फ्लाइट मोड है।
एग्जैक्टली सर, सबसे सेफेस्ट अगर बोला जाए। जी सर।
uh, अब ये जो इंडस्ट्री आगे आने वाले कुछ समय में हम इस एविएशन इंडस्ट्री को क्या देखते हैं? अगर हम आंकड़ों में अगर बात करें तो क्या एक सफिशिएंट मात्रा में हमारे पास में पायलट्स की मौजूदगी है?
एक्चुअली अगर आंकड़ों में बात की सर तो ऐसा है कि पायलट्स की इंडिया में सच में देखा जाए तो काफ़ी कमी है। क्योंकि जिस हिसाब से एयरलाइंस नए नए जहाज़ को ऑर्डर कर रही है, उस हिसाब से आने वाले दस साल में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कम से कम नाइन थाउज़ेंड के आसपास वैकेंसीज हो सकता है एविएशन में आए पायलट्स के लिए ओनली फॉर द पायलट्स मैं बात कर रहा हूँ।
आए।
अब सर ऐसा है कि जब नाइन थाउज़ेंड वैकेंसीज आ रही है तो नाइन थाउज़ेंड पायलट्स बनने भी तो चाहिए।
बिल्कुल।
अब नाइन थाउज़ेंड पायलट्स बनेंगे कैसे? आज मैं अगर हर एक ट्वेल्थ के बाद अगर 99 परसेंट बच्चों की बात करूँ एक क्लासरूम में से दे विल चूज़ कि या तो उनको इंजीनियर बनना है या तो उनको डॉक्टर बनना है। लेकिन बहुत ही रेयर या बहुत ही, यानी पूरे स्कूल में से एक आधा बच्चा ऐसा होगा जो बोलेगा कि मुझे पायलट बनना है।
सही बात।
तो लेकिन वो भी नहीं बन पाता क्योंकि उसको आइडिया ही नहीं रहता कि how to become a pilot. वो जाए कहाँ, किससे बात करे, क्योंकि इंडिया में ऐसा है कि पायलट बनने वाले जो इंस्टीट्यूट्स है वो बहुत ही कम है, बहुत ज़्यादा कम है।
प्रणीत जी, आप और आपके जो पार्टनर हैं गावंडे जी, मंडपे जी, माफ कीजिएगा, तो बड़ा आसान था, आप लोग भी पायलट बन सकते थे और फ्लाइट को उड़ा सकते थे।
मंडपे मंडपे।
ये दृष्टिकोण कहाँ से आपने डिसाइड कर लिया कि यार नहीं, हम एवीएसआर पायलट स्टडी सर्कल ही निकालें और बच्चों को गाइड करें, इसके पीछे की भावना क्या थी?
देखिए सर, कैसा है कि वो कहते हैं ना कि जब आप चोट खाते हो किसी चीज़ से तो आपको उस चोट से आपको तकलीफ होती है और जब आप सही समझ पाते हो उस चोट खाने का नतीजा कि आपको ये चोट कि आप आपने तो खा ली है लेकिन आप ये चोट किसी और को देना खाने नहीं देना चाहते।
क्या बात कही आप। जी जी। और को खाना हाँ हाँ, मतलब आप उसको पुढच्याच ठेस मागचा शहाणा, मराठी में जो कहावत
एग्जैक्टली सर, तो सेम वही सोच थी कि सीपीएल करने के बाद, पायलट बनने के बाद हम भी चाहे तो एयरलाइंस में जा सकते थे, लेकिन ऐसा है कि आप सीपीएल करने के बाद आप दो करियर ऑप्शन चूज कर सकते हो, या तो आप एयरलाइंस में चले जाइए या तो फिर आप अपना टीचिंग लाइन में चले जाइए।
जी। जी।
टीचिंग लाइन में मतलब आप ट्रेनर बन जाते हो, जो ट्रेनी पायलट्स रहते हैं उनको आप सिखाते हो, फ्लाइंग भी सिखा सकते हो और साथ ही साथ आप थ्योरी क्लासेस भी सिखा सकते हो। जैसे कि अगर बेसिक बात बताई जाएगी पायलट बनने के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स है, तो पायलट बनने के लिए सर जैसे रिक्वायरमेंट्स की अगर बा, बात करें तो उसमें थ्योरेटिकल नॉलेज के साथ साथ आपके पास प्रैक्टिकल नॉलेज भी होना मैंडेटरी रहता है।
जी। प्रैक्टिकल नॉलेज,
तो थ्योरेटिकल नॉलेज और प्रैक्टिकल नॉलेज पढ़ाने के लिए इंस्ट्रक्टर की भी तो ज़रूरत रहती है।
बिल्कुल है।
तो वही जैसे हम अगर सब सब एयरलाइंस में अगर हम लोग जाते तो फिर थ्योरी पढ़ाने वाला कोई नहीं रहता, फ्लाइंग पढ़ाने वाला कोई नहीं रहता। बस यही सोच को हमने अपने दिमाग में रखा कि क्यों एयरलाइंस ना चूज़ करते हुए अगर हम लोग टीचिंग लाइन में जाए और टीचिंग लाइन में हम बच्चों को गाइड करें कि how to become a pilot और थ्योरी का प्रॉपर नॉलेज दे, उनको फ्लाइंग क्लब के बारे में प्रॉपर आइडियाज़ दे, तो आज कहीं ना कहीं बच्चों बच्चे मिसलीड नहीं होंगे, उनको प्रॉपर गाइडेंस रहेगा और वो अपना करियर आसानी से चूज कर पाएंगे टू बिकम अ पायलट।
एवीएसआ पायलट स्टडी सर्कल Vidarbha में अपने आप अपने तरीके का एकमेव इंस्टीट्यूशन है जहां पर पायलट किस तरह से बना जाए ये सिखाया जाता है। इसके लिए प्रणीत जी, मैं एक सवाल और आपसे पूछना चाहूँ जो बच्चों की भी उत्सुकता होगी, इसके लिए क्या बेसिक रिक्वायरमेंट है, क्या एजुकेशन होना चाहिए और क्या क्या किस तरह से इसमें आगे बढ़ा जा सकता
जी। देखिए mostly to become a pilot आपका twelfth with physics and mathematics मतलब साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए with physics and mathematics subjects.
है? जी।
लेकिन कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं कि जो कॉमर्स फील्ड से बिलोंग करते हैं, जो आर्ट फील्ड फील्ड से बिलोंग करते हैं, लेकिन उनको भी पायलट बनने की उत्सुकता रहती है। तो वो लोग भी जिन जो आर्ट या कॉमर्स फील्ड से बिलोंग करते हैं, वो लोग भी पायलट बन सकते हैं अगर वो एन से या फिर कोई भी यूनिवर्सिटी से अगर वो फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स के लिए अपीयर करके वो exam पास करते हैं तो they can choose their career in aviation as a pilot.
जी। Finally ये होता है कि उनको वो लाइसेंस लेना, जैसे हम कार ड्राइविंग का लाइसेंस लेते हैं वैसे वो लाइसेंस लेना उनके लिए ज़रूरी हो जाता है।
जी सर। ज़रूरी होता है।
अगर वो वो ले लेते हैं तो आ, वो कभी
देखिए सर, ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है education qualification to become a pilot twelfth with physics and mathematics. अब आप किसी भी स्ट्रीम से बिलोंग करते हो, आपके पास फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स ये दो सब्जेक्ट ट्वेल्थ में है, तो आप अपना career in aviation as a pilot choose कर सकते हो। अब how to become a pilot की अगर मैं बात करूँ तो इसके कुछ स्टेप्स रहते हैं।
जी। जी।
सबसे पहले ये पायलट जो बनते हैं इसका कोई ये डिग्री कोर्स नहीं है, ये एक लाइसेंस कोर्स है। मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ आपको।
जी। जी जी।
तो इसका जो लाइसेंस है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से director general of civil aviation, correction, directorate general of civil aviation, ये आपको इसका लाइसेंस प्रोवाइड करती है। तो ये जो लाइसेंस आपको प्रोवाइड करती है, इसकी एग्जाम्स कंडक्ट करना, इसकी फ्लाइंग के लिए जो अप्रूवल्स होना, जो स्किल टेस्ट होना, ये सब अंडर डीजीसीए ही होता है।
जी।
तो जैसे आप ट्वेल्थ जैसे ही आपका फिनिश हो जाता है, वैसे ही आप एविएशन में पायलट के कोर्स के लिए एंट्री कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना पड़ता, आपको सिंपली क्लास टू मेडिकल सबसे पहले अपना क्लियर करना पड़ता है। उसके बाद में छः सब्जेक्ट्स होते हैं डीजीसीए के, जो आपको थ्योरी सब्जेक्ट्स रहते हैं, जिसकी सेवेंटी मार्क्स पासिंग रहती है हंड्रेड में से।
जी।
और उसके बाद में फिर आपका two hundred hours of flying experience लेना पड़ता है, जो भी डीजीसीए के अप्रूव्ड फ्लाइंग स्कूल्स है, आप वहाँ से आप अपनी फ्लाइंग कंप्लीट कर सकते हो।
जी। मुझे लगता है nagpur में भी फ्लाइंग स्कूल है, nagpur में भी है।
एग्जैक्टली सर, nagpur में भी nagpur फ्लाइंग क्लब करके है, जहाँ से आप अपनी फ्लाइंग ट्रेनिंग कंप्लीट कर सकते हैं।
जी।
और थ्योरी क्लासेस के लिए सर हम तो है ही।
आप है ही। प्रणीत जी, वक्त कभी कभी हमें ना रोकने की इजाज़त देता है, लेकिन अ, कोई ऐसी बात है जो आप चाहते हैं कि ये यंग जनरेशन को पता चले? एक और अहम सवाल था कि इसमें लेडीज जेंट्स ऐसा कोई क्राइटेरिया रहता है?
अ, जी नहीं सर, इसमें लेडीज़ जेंट्स कोई ऐसा पर्टिकुलर फिक्स्ड क्राइटेरिया नहीं है। कोई भी लेडीज़ हो या जेंट्स हो, आप एविएशन में एज अ पायलट आप आ सकते हैं, जॉब कर सकते हैं, आप ट्रेनिंग कर सकते हैं। इतना ही नहीं, लेडीज़ और जेंट्स के साथ नहीं, बहुत से लोगों को एक एक ये डर रहता है कि मेरी हाइट नहीं है, मुझे चश्मा लगा हुआ है तो मैं पायलट बन सकता हूँ क्या?
हाँ हाँ।
सी सर, पायलट मतलब आप कंफ्यूज मत होइएगा कोई भी कि पायलट का मतलब सिर्फ एयरफोर्स पायलट होता है।
जी।
पायलट का मतलब होता है सिविल पायलट एक होता है एंड एयरफोर्स पायलट एक होता है।
जी।
एयरफोर्स पायलट बोले तो डिफेंस फील्ड हो गई, लेकिन हम लोग जो है हम सिविलियंस है जो पैसेंजर फ्लाइट फ्लाई करते हैं।
जी।
हमारा मेडिकल क्राइटेरिया, हमारा एजुकेशन क्वालिफिकेशन, हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम सब कुछ अलग होता है as compare to defence.
air force defence का।
Yes sir,
आप यंग जनरेशन को अगर मैं कहूँ कि चलते चलते आप उनको गाइडेंस के तौर पर या आप टेक होम मैसेज अगर दे तो आप क्या देंगे प्रणीत जी? और मैं बता दूँ कि ये बड़ा अच्छा लगता है जब भी हमारे बीच में ऐसी यंग जनरेशन, प्रणीत जी खुद बहुत यंग है और आज वो इस सोच के आए हैं, सोच से यहाँ बैठे हुए कि मैं एक ऐसी जनरेशन तैयार करूँ जो एक ऐसा करियर चूज करे जो कि रेयर तो है ही, लेकिन एक चैलेंजिंग भी है, लेकिन उसका अपना अलग मजा है। मेरे ख्याल से यही अलग मजा जो मैंने कहा वही आपको इस फील्ड में लेकर आया है। तो आप क्या बताना चाहेंगे हमारे जनरेशन?
exactly sir. देखिए सर, मैं आज की जनरेशन को यही बताना चाहता हूँ कि जैसे हम इंजीनियरिंग करते हैं, जैसे हम मेडिकल फील्ड में डॉक्टरी के लिए जाते हैं, I S I P S के लिए प्रिपरेशन करते हैं, सेम वैसे ही पायलट के एग्ज़ाम्स के लिए भी हम लोग प्रिपरेशन कर सकते हैं।
जी।
ट्वेल्थ के बाद हम अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि ट्वेल्थ के बाद बहुत से बच्चों को कन्फ्यूजन रहता है कि वो अपना करियर किस फील्ड में बताए। अभी अभी लेटेस्टली ट्वेल्थ का exam हुआ है, सी बी एस ई का रिजल्ट भी आया है ट्वेल्थ का।
exam हुआ है। जी जी।
अब बच्चे थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन में चल रहे हैं, या अभी स्टेट बोर्ड का भी exam का रिजल्ट आने वाला है कि वो अपना करियर किस चीज़ में चूज़ करे, कौन सी फील्ड में चूज़ करे।
जी।
तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है टू बिकम अ पायलट और जो अपना एविएशन के लिए पैशनेट है और जो चाहते हैं अपना पूरा जी जान से चाहते हैं कि हम पायलट, मुझे पायलट बनना है, तो मैं उनको यही सजेस्ट करूंगा कि एक बार आप हमारे एविएजा में आके देखिए, एक बार विजिट करके देखिए।
जी।
हम आपको ज़रूर आपको पूरी तरीके से आपका सेटिस्फैक्शन के तौर पे आपको गाइडेंस करने की कोशिश करेंगे, पूरी तरीके से आपको बताने की कोशिश करेंगे, गाइड करने की कोशिश करेंगे कि how to become a pilot. दूसरी चीज़ मैं आपसे ये बताना चाहूँगा कि आने वाली जनरेशन को कि पायलट के बारे में बहुत सारे मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी बहुत लोग रखते हैं कि ये कैसा होता है, क्या होता है। बहुत ही एक्सपेंसिव एक्सपेंसेस यहाँ पे चले जाते हैं, काफ़ी फ़ीस काफ़ी कॉस्टली हो जाता है।
जी।
तो जैसे अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो या किसी ई डब्ल्यू एस कोटा से बिलोंग करते हो या S C S T O B C scholarship वहाँ पे अवेलेबल है जो गवर्नमेंट स्कीम के अंडर में आप अपीयर एग्जैक्टली उसके लिए आप अपीयर कर सकते हैं।
उसका बेनिफिट आप ले सकते हैं।
उसके लिए जो भी गवर्नमेंट नॉर्म्स है, जो भी गवर्नमेंट रूल्स रेगुलेशंस है, आप उसके अंडर से आप अपने लिए स्कॉलरशिप के लिए खुद होके अप्लाई कर सकते हैं।
कर
कुछ कुछ फ्लाइंग क्लब्स भी आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करता है।
वेरी गुड और मैं समझता हूँ कि काफ़ी कुछ जो है आने वाली जनरेशन के लिए एक नया एवेन्यू यहाँ पर हम लोगों ने प्रस्तुत करने की कोशिश की है। ऊंची उड़ान ये कद कितना छोटा। दोस्तों, कद आपका कितना भी छोटा हो बड़ा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है अपने जज्बातों का, अपने ऊंची उड़ान रखने की क्षमता का, अपने मानवीय स्वभाव का और हमारी इच्छा शक्ति का। अगर वो इच्छा शक्ति हमारे में है तो हम ये ऊंची उड़ान जरूर तय कर सकते हैं। रास्ता आपके सामने है। मदद करने के लिए कॅप्टन प्रणेच चौरे जी हमारे साथ में है। एवीएसआर पायलट स्टडी सर्कल में आप दाखिला ले सकते हैं और अपना पायलट बनने का सपना जरूर पूरा कर सकते हैं। मैं इस वक्त इजाजत चाहूंगा और बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा प्रणेच चौरे जी का, जिन्होंने हमारे साथ में यहाँ पर आए। बात।